हलो स्टुदेंट्स आज हम करेंगे क्लास सेवंत का चाप्टर नमबर टू फ्रैक्शन तो बिफोर स्टाइटिंग दे चाप्टर आइल तेल यू वाट इस फ्रैक्शन में है उसे हम फ्रैक्शन बोलते हैं लाइक 7 अपॉन 11 और 11 अपॉन 7, 9 अपॉन 6 कोई भी चाज विच इस इन दा फॉर्म अपॉन अपॉन बी तो नौ वी विल प्रोसीड तोवर्ट एक्सराइस तु ए क्वेशन नमबर बन इस कंपेशन दे फ्रैक्शन आपको दू फ्रैक्शन दी हुई हैं आपको नहीं कंपेर करना हैं कंपेर मतलब यू आप तो तेल विच वन इस ग्रेटर अब देखेएं आपको नौब नौना फ्रैक्शन आपको नौना आपको नौना ओsन देखें प्रेटर अब देखिए ascending order में कैसे रही होता है we know this is smaller to bigger लेकिन ऐसे नहीं पता चल रहा fraction को देखने में कि कौन सी fraction बढ़ी है या कौन सी छोटी है तो इसका method क्या है हम जो denominator है उनको same कर लेंगे by taking LCM so we'll take the LCM of 4, 6, 9 and 12 अब देखिए this will go on table of 2, 2, 3, 9, 6 ऐसे करके हमारा LCM आगया 36 अब fraction हमारी है first 3.4 इसको 36 बनाने के लिए 9 से multiply up and down next fraction है 5.6 to make it 36 मतलब denominator को 36 बनाने के लिए 6 से multiply up and down next fraction है 7.9 to make 9 as 36 बनाने के लिए 3 से multiply up and down यह देखिए कितना हो गया 27 upon 36, 30 upon 36, 28 upon 36, 33 upon 36 अब जो denominator है वो same हो गये है अब हम उपर वाले number जो numerator है उनको पहले ascending order में range कर लेंगे so ranging these in ascending order means small to bigger we'll get this one अब देखिए 27 upon 36 in original form किसका number किस number से बना साथ 27 upon 36 इसका था 3.4 तो मतलब जो question की form में उसी में आफ fractions लिख दीजिए next descending order bigger to small तो bigger to small हमने fraction लिख ली फिर original form भी इसको represent कर दिया clear I hope these questions are clear to everyone please subscribe my video please subscribe my channel for more videos